जब भी हम रोटी बनाते हैं तो अक्सर दो चार रोटियां तो बच ही जाती हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बची हुई रोटी का बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता। इसे आप बना के महीनों तक स्टोर भी कर सकते हैं। इसे आप छोटी मोटी भूख में या चलते फिरते ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे। इसमें हम लेंगे डेढ़ कप दूध। अब दूध डालने के बाद इसमें एक उबाल आने देंगे। और यहाँ पर देखिए इसमें एक उबाल आ गया है। अब इसे हम चलाते हुए पाँच से छः मिनट तक पका लेंगे। मतलब कि हमने यहाँ पर डेढ़ कप दूध लिया है तो इसे पकाते हुए दूध को एक कप कर लेना है। आधा कप दूध हमें रिड्यूस कर लेना है, इससे दूध थोड़ा सा गाढ़ी हो जाएगी। और यहाँ पर हम तीन बची हुई रोटी ले लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से एक मिक्सर जार लेंगे। और जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, सारी रोटी को हम तोड़ के इस तरह से मिक्सर जार में डाल देंगे। तो इसे हम इसी तरह से रफली तोड़ के डालेंगे। तो सारे रोटी को मैंने तोड़ के डाल दिया है। अब इसे हम पीस लेंगे, तो इसे हम रुक रुक के चलाएंगे, यानी कि प्लस मोड पे। और ये लीजिए, इसे मैंने पीस लिया है, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखें, ऐसा लग रहा है जैसे कि ये चूरमा हो, आप देख सकते हैं। तो अभी इसे हम साइड रखेंगे। अब दूध को चेक कर लेते हैं। तो दूध को यहाँ पर पकाते हुए पाँच छः मिनट हो गया है और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, दूध पहले से काफ़ी कम हो गया है। अब इस स्टेज पे इसमें हम डाल देंगे चीनी। तो चीनी यहाँ पर मैं वन थर्ड कप डाल रही हूँ। ये चम्मच से पाँच से छः चम्मच चीनी है। तो चीनी यहाँ पर थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जिस तरह से आपको मीठा पसंद हो। अब चीनी डालने के बाद इसे एक मिनट तक और पका लेंगे ताकि चीनी अच्छे से इसमें मेल्ट हो सके। और यहाँ पर देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे ये पिसी हुई रोटी। और इसे डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम इसी तरह से कंटिन्यू चलाते हुए तब तक इसे पकाएंगे जब तक ये डो फॉर्म में ना आ जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा गाढ़ा होना चालू हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप ग्रेट किया हुआ नारियल। इस तरह से जो सूखा नारियल आता है ना, उसे मैंने ग्रेट कर लिया है। आप यहाँ पर नारियल का बुरादा भी डाल सकते हैं। ये डालना टोटल ऑप्शनल है, लेकिन इससे ये नाश्ते में बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है। अब इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम इस तरह से मैश करेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स या गुठलियाँ ना रहे। इसे गाढ़ा होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये तीन से चार मिनट में अच्छे से ये डो फॉर्म में आ जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले से काफ़ी ये गाढ़ा हो गया है। और ये लीजिए, ये अच्छे से डो फॉर्म में आ गया है। आप देख सकते हैं ये पैन को भी छोड़ने लगा है, ये देखें। तो अब इस स्टेज पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे एक बर्तन में निकालेंगे ठंडा होने के लिए। और यहाँ पर मैंने इसे एक प्लेट के ऊपर निकाल लिया है। अब इसे हम थोड़े देर के लिए ठंडा होने देंगे। और यहाँ पर देखिए ये हल्का सा ठंडा हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच घी। अब हाथ को अच्छे से साफ कर लेंगे। अब इसे हम अच्छे से मसलते हुए चिकना कर लेंगे। अब ये हल्का हल्का गर्म है, मतलब उतना गर्म होना चाहिए जितना कि आप इसे छू सकें।
और साथ ही में एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें हम सौंफ डालेंगे। आप यहाँ पर थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये अच्छे से एक डो फॉर्म में आ गया है। ये जैसे जैसे ठंडा होते जाता है ना, इस तरह से ये डो फॉर्म में आ जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम हाथ में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि ये हाथों में चिपके ना। अब इसमें से हम थोड़ा सा पोषण लेंगे और इस तरह से हम पेड़े बना लेंगे। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा तिल लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा तिल ले रही हूँ और थोड़ा सा इसके ऊपर हम इस तरह से चिपका देंगे ताकि ये नाश्ता देखने में और भी अच्छी लगे। अब एक मिक्सर से इस तरह से इसमें डिजाइन दे देंगे। ये देखें, देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। तो इसी तरह से हम सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान है इसे बनाना। फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी एक बार ऑल पे प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे। तो लीजिए, सारे मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। अब चलते हैं गैस के पास और यहाँ पर मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब इसमें हम नाश्ता डालेंगे और एक बार में जितना आएगा उतना ही इसमें हम डालेंगे। और नाश्ता डालने के बाद इसमें चम्मच अभी नहीं लगाना है। जब ये एक साइड से अच्छा सा सीख जाएगा तब इसका हम दूसरा साइड चेंज करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका हल्का हल्का कलर चेंज हो गया है। अब इसका हम दूसरा साइड चेंज कर देंगे। और गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है। इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तो बस हम इसी तरह से इसे अलट पलट करते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए, इसे मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, देख के अभी से ही कितनी टाइमटिंग लग रही है। और यकीन मानिए खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। कोई यकीन नहीं कर पाएगा कि आपने इसे बची हुई रोटी से बनाया है। तो चलिए इसी तरह से बाकी का भी हम फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करते टाइम बस आपको यही बात का ध्यान देना है, गैस का फ्लेम हमेशा आप लो टू मीडियम रखें। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है। तो लीजिए, ये भी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसे भी हम निकाल लेंगे। अब ये गर्म है तो हल्की सी ये सॉफ्ट लग रही है, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडी होगी वैसे वैसे ये क्रिस्प होती जाएगी। तो लीजिए, तैयार है बची हुई रोटी का बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता। इसे आप बनाकर महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। इसे बिहार में thekua कहा जाता है, लेकिन उसे आटे से गूंद के बनाया जाता है। लेकिन इसे हमने बची हुई रोटी से बनाया है और ये बहुत ही टेस्टी बनी है। और टेस्ट के साथ साथ ये क्रिस्पी भी है। मैं आपको एक पास से दिखाती हूँ, ये देखें। इसे मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देख सकते हैं आप कितनी क्रिस्पी है, ये देखें। तो हर घर में दो चार रोटियाँ तो बच ही जाती हैं। तो इस बची हुई रोटी की रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाएं, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और अपना फीडबैक देना ना भूलें।